ये है LHB का ब्रेक कंट्रोल पैनल और यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो ये इसका डीबी है और यहाँ पे जो ये सिलेंड्रिकल ड्रम जैसा दिख रहा है ये इसका CR है, कंट्रोल रिजर्वायर है। तो जैसा कि आप सबको पता है कि डीबी के साथ एक CR होता है, कंट्रोल रिजर्वायर होता है, लेकिन LHB COACH में एक कोच ऐसा होता है जहाँ पे ये दो CR होते हैं। अब आप में से बहुत से लोगों को शायद इसकी जानकारी ना हो कि दो CR क्यों होते हैं और ये किस कोच में होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, एग्जाम में बहुत बार इस चीज़ को ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में पूछा जाता है कि LHB के किस कोच में दो CR होते हैं, किस कोच के ब्रेक कंट्रोल पैनल में दो CR होते हैं और दूसरे CR का काम क्या है। तो इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कंट्रोल रिजर्वायर है और यहाँ पे आप देखेंगे तो दो CR दिखेगा आपको इस वाले में। देखिए एक यहाँ पे देखेंगे तो इसमें दो CR दिखेगा और एक ये ब्रेक पैनल है जिसमें आपको एक सिंगल CR दिखेगा, लेकिन इस वाले में आपको दो CR दिखेगा। तो ये किस कोच का पैनल है और इस दूसरे CR का काम क्या है, ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ट्रेन का ब्रेक सिस्टम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप इसके बारे में नहीं जानते हैं और CNW staff है, मैकेनिकल डिपार्टमेंट से हैं, तो आपको ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि ट्रेन का ब्रेक सिस्टम कैसे काम करता है। और ट्रेन का ब्रेक सिस्टम अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है, उसको एक दिन में, एक वीडियो में या फिर एक आर्टिकल में कोई ना समझ सकता है, ना ही कोई समझा सकता है। तो इस चीज़ को पार्ट पार्ट में समझना ज़्यादा बेहतर होता है। तो आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि एक ऐसा कोच है जिसके अंदर ये दो CR होते हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि ये दो CR क्यों होते हैं और इनका काम क्या होता है। देखिए जो पहला CR जो आपको दिख रहा है, जो पहला कंट्रोल पैनल दिख रहा है, उसमें जो CR है ये छः लीटर का होता है और एक लगा होता है। तो ये नॉर्मल कोच में है, ये हर कोच में जो भी हमारा स्लीपर, जनरल, एसी जो भी ये कोच है, इन सब में ये होता है। लेकिन जो ये दो CR आपको दिख रहे हैं, दो रिजर्वायर दिख रहे हैं छः लीटर के, ये है पावर कार में। ये सिर्फ पावर कार में होते हैं या जिसे आप ब्रेक वैन कहते हैं उसमें होते हैं। और ये क्यों होते हैं मैं वो भी आपको बता देता हूँ। ये जो CR होते हैं ये हैंड ब्रेक के लिए होते हैं। लेकिन अब यहाँ पे आपके दिमाग में एक सवाल आएगा कि हैंड ब्रेक तो मैनुअली मैकेनिकली पूरा मैकेनिज्म है, यानी कि उसमें एयर प्रेशर का तो कोई रोल नहीं है, वो तो हाथ से घुमाया जाता है और ब्रेक लग जाता है। जैसा कि ये हैंडल आपको दिख रहा है, ये गार्ड वैन में होता है, गार्ड जब इसको घुमाते हैं तो वहाँ पर ब्रेक अप्लाई हो जाता है। तो इसमें प्रेशर की क्या ज़रूरत है, ये पूरा मैकेनिकली सिस्टम यहाँ पे काम करता है हैंड ब्रेक में। देखिए ऊपर से यहाँ से ये केबल आता है, फिर यहाँ से ये जाता है और यहाँ देखेंगे तो ये आपके बॉगी में जाके यहाँ माउंट हो जाता है। उसके बाद आगे आपके ये पूरे बॉगी के दोनों उसमें एक ही बॉगी में दोनों एक्सल पे ये चला जाता है और इस तरह से ये हैंड ब्रेक काम करता है। तो सवाल पैदा ये होता है कि भाई ये दो CR जो दूसरा CR है वो होता क्यों है, जब यहाँ पे पूरा काम मैकेनिकली होता है तो वो CR उस एयर प्रेशर का काम क्या है। तो देखिए जो वो एयर प्रेशर है उसका काम है जब हैंड ब्रेक को लगाया जाता है, जब गार्ड के द्वारा व्हील को घुमा के हैंड ब्रेक लगाया जाता है, तो वहाँ पे जो बाहर में ब्रेक इंडिकेटर होता है उसको रेड करने के लिए इस एयर प्रेशर का इस्तेमाल किया जाता है। सिर्फ उसी चीज़ के लिए ये CR यहाँ पे दिया गया है छः लीटर का, जिसका काम है हैंड ब्रेक लगाने के बाद हैंड ब्रेक का जो ब्रेक इंडिकेटर होता है बाहर की तरफ कोच के दोनों साइड में, उसको रेड करना, ग्रीन, और जब हैंड ब्रेक रिलीज हो जाए तो उसको वापस ग्रीन करना। उसको लाल और हरा करने के लिए एयर प्रेशर की ज़रूरत पड़ती है और उसके लिए ये एक एक्स्ट्रा CR लगाया जाता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, LHB के हर कोच में दो CR नहीं होते हैं, यानी कि जो ब्रेक पैनल है उसमें दो CR नहीं होते हैं, सिर्फ किस में होते हैं, पावर कार में, जिसको हम गार्ड वैन भी कहते हैं। पावर कार गार्ड वैन में यहाँ पे दो CR होते हैं। क्यों? क्योंकि एक से इंडिकेटर को लाल और ग्रीन किया जाता है जब हैंड ब्रेक लगाया जाता है और हैंड ब्रेक रिलीज़ किया जाता है, तो सिर्फ इतने काम के लिए वो रहता है। हैंड ब्रेक कभी भी न्यूमेटिक नहीं है, यानी एयर प्रेशर से हैंड ब्रेक नहीं लगता, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। हैंड ब्रेक एक मैनुअल, एक मैकेनिज्म है, मैकेनिकल मैकेनिज्म है, जो हाथ से घुमाने से बहुत सारे केबल लीवर खींच के एक दूसरे को और फिर ब्रेक कैलिपर को खींचते हैं। जैसे यहाँ पे आपको दिखा दूँ मैं, ये केबल आया है और ये सीधा ब्रेक कैलिपर को खींचता है और ब्रेक लग जाता है। इसमें कहीं भी एयर प्रेशर का कोई यहाँ इस्तेमाल नहीं होता है। एयर प्रेशर का इस्तेमाल होता है सिर्फ बाहर के इंडिकेटर को लाल और हरा करने के लिए। तो ये जानकारी कैसे लगी कमेंट करके बताना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।